हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि हम exchange server 2010 में Disaster Recovery कैसे करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये आइडिया होना चाहिए कि डिजास्टर है क्या। अगर हमारा exchange server फेल हो जाए किसी भी कारण से, चाहे वो हार्डवेयर फेलियर हो, चाहे वो सॉफ्टवेयर फेलियर हो, हार्ड डिस्क फेल हो जाए, तो इससे बड़ा डिजास्टर हमारे लिए कुछ नहीं हो सकता। और इस डिजास्टर से हम कैसे Recover कर सकते हैं, इस पूरे प्रोसेस को समझने को ही exchange Disaster Recovery कहते हैं। exchange Disaster Recovery के लिए हमें Backup और Recover स्ट्रेटजी बनानी चाहिए। अगर हम कोई थर्ड पार्टी टूल्स यूज़ ना भी कर रहे हों तो हमें विंडोज server Backup का यूज़ करके पहले exchange का मैनुअल Backup लेना चाहिए और फिर हमें Backup शेड्यूलिंग करनी चाहिए, यानी कि पीरियोडिकली हमें exchange सर्वर्स का Backup लेना चाहिए। और अगर किसी केस में डिजास्टर हो जाता है या हमारा exchange server फेल हो जाता है या कोई डेटाबेस उसमें से डिलीट हो जाता है, तो हम उस केस में उसे इस Backup से Recover कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने exchange server 2010 के Disaster Recovery प्रोसेस को डिस्कस किया। नेक्स्ट वीडियो से हम इसे प्रैक्टिकली परफॉर्म करके देखेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.